मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar शिक्षा विभाग के एसीएस k k pathak काम करते रहते हैं तभी सुर्खियों में बने रहते हैं, काम नहीं करते हैं यानी कि छुट्टी पर रहते हैं भी चर्चाओं में बने रहते हैं। bihar शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव k k pathak 8 जनवरी से लेकर 16 जनवरी तक छुट्टी पर हैं और जब से छुट्टी पर गए हैं चर्चाएं ये होने लगी है कि k k pathak ने इस्तीफा दे दिया है, k k pathak को पद से हटा दिया गया है। पाठक ने अपने पद को छोड़ दिया है, उनका पदभार अब कोई और संभाल रहा है। उनका प्रभार वैद्यनाथ यादव सचिव शिक्षा विभाग को सौंप दिया गया है। सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से जारी किए गए पत्र में कहीं भी k k pathak के पद छोड़ने की चर्चा नहीं है। हम इसके आगे बारे में विस्तार से जानकारी देंगे। सबसे पहले आपको बता दें, k k pathak जब छुट्टी पर गए हैं उनके कार्यालय के सामने लगे उनके Name Plate को हटा दिया गया। Name Plate हटाने वाली एक्सक्लूसिव तस्वीर हमारे सामने है। अचानक जब k k pathak ने कार्यालय आने की बात सामने आई, Name Plate को हड़बड़ी में लगा दिया गया। स्क्रीन पर चल रही तस्वीर में आप साफ देख सकते हैं कि एक तस्वीर में k k pathak का Name Plate हटा दिया गया, दूसरी तस्वीर में एक व्यक्ति उस Name Plate को लगा रहा है। अधिकारी सूत्रों के मुताबिक वैद्यनाथ यादव शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव का प्रभार संभाल चुके हैं। दूसरी ओर जो सबसे बड़ी बात निकलकर सामने आई, k k pathak शिक्षा मा/फिया की आंखों में अटक रहे हैं। bihar की पूरी कोचिंग लॉबी k k pathak को हटाने के लिए लगातार प्लानिंग और प्लॉटिंग में जुटी है। जानकारों के मुताबिक शिक्षा विभाग में वैसे लोग जो k k pathak के आने के बाद अपना मतलब पूरा होते हुए नहीं देख रहे हैं, वे लोग k k pathak को पीछे पछाड़ना चाह रहे हैं। bihar में शिक्षा मा/फिया की लॉबी सबसे मजबूत मानी जाती है। k k pathak के आने के बाद जैसे ही ग्यारहवीं, बारहवीं और बाकी कक्षाओं की पढ़ाई में सुधार हुआ है, शिक्षा मा/फिया सक्रिय हो गए हैं। जानकारों की माने तो bihar में गुणवत्तापूर्ण सुधार और बदलाव शिक्षा मा/फिया नहीं चाहते हैं। इसके अलावा शिक्षा विभाग में कई अधिकारियों के साथ नेताओं की मनमानी पूरी तरीके से बंद हो चुकी है, जिसका आधार सीधे सीधे शिक्षा माफियों पर पड़ रहा है। शिक्षा विभाग से जुड़े सूत्रों की माने तो k k pathak की छुट्टी जाने पर सोची समझी रणनीति के तहत Name Plate को हटा दिया गया। उसके बाद जैसे ही सूचना मिली कि k k pathak कार्यालय आ रहे हैं तो आनन फानन में उनके Name Plate को लगा दिया गया। इतना ही नहीं, k k pathak ने कार्यालय आने के बाद प्रदेश के कई जिलों के शिक्षा विभाग के अधिकारियों से बातचीत की, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उन्हें आदेश भी जारी किया। सवाल ये उठता है कि k k pathak पद नहीं छोड़ा है, उससे पहले उनके Name Plate को कैसे कोई हटा सकता है। k k pathak आए हुए हैं अपर मुख्य सचिव बन के शिक्षा विभाग में, और ये बात गलत भी नहीं है कि k k pathak के आने के बाद कहीं ना कहीं शिक्षा विभाग में काफी चीजें बदली हैं। खास करके वैसे टीचर्स, वैसे शिक्षक मा/फिया जो स्कूल जाने से कतराते थे, बच्चों को पढ़ाना नहीं चाहते थे, छुट्टी मौज मनाते थे, उनके लिए भारी गाज गिर के आए हैं k k pathak ने। और अब ऐसे शिक्षक चाहते हैं कि k k pathak जल्द से जल्द हट जाए। अभी बात ये यहाँ पर ये उठ रही है कि अगर कोई व्यक्ति छुट्टी पर जाता है, कोई बड़ा अधिकारी छुट्टी पर जाता है, तो उसके Office के बाहर जो Name Plate है उसे कैसे कोई हटा सकता है, और जब उस अधिकारी के आने की बात होती है तो उस Name Plate को कैसे लगा दिया जाता है। आप दोनों तस्वीर आप हमारे स्क्रीन पर देख रहे हैं। आपका क्या कुछ कहना है इस वीडियो पर हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।